प्रशन एकत्यस निम्न फलनों के उच्छिष्ट तथा निम्निष्ट मान ग्याद कीजे पहला प्रशन हमें मिला है फलन है एक्स की पावर पाँच माइनस पाँच एक्स की पावर चार प्लस पाँच एक्स की पावर तीन माइनस दो हम इसे य के बराबर माल लेते हैं तो y बराबर हो गया, x की पावर 5, सब्सक्राइछ, 5 था हिरह, 5x की पावर 4, प्लस 5x की पावर 3, सब्सक्राइछ, 2. है यह हमारा y का मान हो गया, दिये गया फलन का मान हो गया, अब हम dyy dx निकालते हैं, x के सापेश अउगल करते हैं, तो यह कितना हो जाएगा x की पावर 5 का हो गया 5 x की पावर 4 माइनस 5 जोग 20 x की पावर 3 प्लस 5 तीए 15 x की पावर 2 और माइनस 2 का हो गया 0 यहां हम 5 x square common ले सकते हैं bracket में क्या मिलेगा x square minus 4 x प्लस 3 इसके बुढ़न खंड करें तो माइनस 4 x को हम लिख सकते हैं माइनस 3 x माइनस 1 अरथा गुढ़न खंड क्या हो जाएंगे 5 x square इसी प्रकार आ गया as it is ले लिया इसके गुढ़न खंड हो गए x माइनस 3 x माइनस 2 x माइनस 1 यह हमारे गुढ़न खंड हो गए x square माइनस 4 x प्लस 3 के अब हमें dy by dx को उचिष्ट या निमनिष्ट मान याद करने के लिए 0 के बराबर करना है तो dy by dx बराबर 0 उचिष्ट या निमनिष्ट का करने के बाद हमको क्या मिलता है 5 x square इंटू x माइनस 3 इंटू x माइनस 1 बराबर 0 अर्थाद या तो x square 0 के बराबर है तो हमें मिल जाएगा x बराबर 0 या x माइनस 3 0 के बराबर है तो हमें मिल जाएगा x बराबर 3 और या x माइनस 1 0 के बराबर है जिससे हमें मिल जाएगा x बराबर 1 तो इस परकार हमें x के 3 मान मिले 0, 3 और 1 अब हम इन मानों पर धलंग के मान को देखते हैं तो हम यहाँ d2y by dx square निकालें तो क्या मिलेगा अब हम d2y by dx square निकालते हैं तो d2y by dx square निकाला इसको हमें उन्हें उकलंग करना है तो यह हो गया 5 ज़ग 20x की पावर 3 माइनस 60x की पावर 2 प्लस 15 दूनी 30x की पावर 1 अर्थात x यह हमें मिला x बराबर 0 पर इस पश्ट है कि यह मान 0 के बराबर होगा तो x बराबर 0 पर d2y by dx square बराबर है 0 अर्थात हमें उन्हें अउकलंग करना चीए और x बराबर 0 रखना चीए तो d3y by dx cube हमने ग्याद किया इसको हमें पुने अउकलंग करना है तो यह मान कितना हो जाएगा 60x square माइनस 120x प्लस 30 यह हमें मिला अब इसमें x बराबर 0 रखा तो x बराबर 0 पर d3y by dx cube कितना हो जाता है 60 x 0 अर्थाद 0 माइनस 120 x 0 अर्थाद 0 प्लस 30 अर्थाद मान आता है 30 जोकि इस पश्ट है 0 से बड़ा है जोकि इस पश्ट है 0 से बड़ा है अर्थाद x बराबर 0 पर ना तो हमें उच्चिष्ट मिलेगा ना निमनिष्ट मिलेगा इसलिए x पराबर 0 पर हलन का चरम मान नहीं है क्योंकि हम पाते हैं d3 y by dx3 greater than 0 आ रहा है अब हम दूसरा x का मान लेते हैं x बराबर 3 x बराबर 3 यदि हम y के इस मान में रख दें तो हमें क्या मिल जाता है y बराबर हो जाएगा 3 की पावर 5 minus 5 into 3 की पावर 4 plus 5 into 3 की पावर 3 minus 2 यह हमें मिला calculate करते हैं इस मान को 3 की पावर 5 हो गया 243 minus 3 की पावर 4 हो गया 81 गुणा 5 यह मान आता है 405 plus 3 की पावर 3 हो गया 27 गुणा 5 यह मान हो गया 135 minus 2 calculate करें इस मान को तो हमें क्या मिलेगा minus 39 y का हमें मान मिलता है x बरावर 3 पर minus 39 अब हम x बरावर 1 लेते हैं तो x बरावर 1 पर y का मान क्या आता है यहाँ पर हम x का मान एक रख दें 1 की पावर 5 minus 5 into 1 की पावर 4 plus 5 into 1 की पावर 3 minus 2 मान हो गया 1 minus 5 plus 5 minus 2 अर्थात यह मान कितना आ गया 5 से 5 कैंसल हो गया minus 1 तो यहाँ इस परष्ट है कि जो x बरावर 1 पर मान आ रहा है यह मान हमान को किस पे मिला है x बरावर 1 पर यह मान मिला है x बरावर 3 पर तो x बरावर 1 पर ये मान माइनस एक आता है जबकि x बराबर 3 पर माइनस 39 आता है तो फलन का मान जो उचिष्ट है वो तो हो गया माइनस एक और निमनिश्ट है वो है माइनस 29 तो इसलिए x बराबर 1 पर उचिष्ट है मान जो की माइनस एक है और x बराबर 3 पर निमनिश्ट है मान वो है माइनस 39